नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके प्यारे चैनल लक्ष्य विजय में। और मैं RAJESH SIR एक बार फिर आपके साथ उपस्थित हो गया हूँ एक नए विषय को लेकर, एक नए चर्चा को लेकर। और आज आप और हमारे बीच जो चर्चा का विषय है वो एक शख्सियत, एक व्यक्ति जो कि जीवन में कई बार, मतलब कहते नहीं, जीवन की कई बार ऊंचाइयों पर गया, कई बार वो गहरे गोते खा गया, यानी कि जिसे अंग्रेजी में ups and downs of life कहा जाता है, उसका सामना किया। लेकिन हर बार एक खास बात रही कि हर बार अपने जीवन के जो उतार हैं उनको जीत करके फिर से नए ऊंचाइयों की ओर गया, लक्ष्य को प्राप्त किया। एक बात तो साबित है कि उस व्यक्ति का और उस व्यक्तित्व का जो आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर, वो लाजवाब है, वो काबिले तारीफ है, क्योंकि इतनी ज्यादा अप एंड डाउन्स देखने के बाद तो किसी भी व्यक्ति का हौसला पस्त हो सकता है। वो अपने इस परिस्थितियों के सामने अपने आप को समाप्त कर सकता है, यानी कुल मिलाकर वो अपने हथियार डाल सकता है। लेकिन विपरीत परिस्थितियों ने दिन प्रतिदिन इस शख्सियत को, इस व्यक्ति को बड़ा बनाया, आगे बढ़ाया और रोज कुछ नए करने और नई तलाश में, यानी अपने जीवन के सपनों को सच करने का लगातार प्रयास किया। वो एक अलग विषय रहा कि अगर पूरा एनालिटिकल अप्रोच पर जाते हैं, पूरा विश्लेषण की ओर जाते हैं, तो शायद कभी जीत और कभी हार के इस फैसले में उलझ जाएँ, फंस जाएँ, लेकिन तब भी जीत का पलड़ा भारी रहेगा और हार का पलड़ा थोड़ा सा कमजोर ही दिखाई पड़ेगा। हम लोग जिस शख्स के बारे में बातचीत करने जा रहे हैं और जिस शख्स के बारे में हम लोगों ने इतनी चर्चा की, वो कोई और नहीं, वो है Babar. आप सभी लोग इस व्यक्ति से, इस व्यक्ति के नाम से, इस व्यक्ति के साम्राज्य से बहुत अच्छी तरह परिचित हैं। आप सब लोगों ने अपने बचपन से लेकर अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारियों के दौरान इस शख्स के बारे में बहुत कुछ पढ़ा और पहली, पहली लाइन तो यही पढ़ी कि साहब भारत में मुगल साम्राज्य को स्थापित करने वाला जो व्यक्ति था वो Babar था। भारत में मुगल साम्राज्य को स्थापित करने का काम किया Babar ने। एक अलग विषय है कि Babar भारत का था ही नहीं, Babar तो भारत के बाहर दूर मध्य एशिया, और मध्य एशिया में एक जगह पड़ती है जिसे अंदीजन कहा जाता है, जिसे एक जमाने में फरगाना कहा जाता था। ये व्यक्ति तो वहाँ के शासक, का बेटा है, वहाँ के राजा का बेटा है। इससे पहले कि हम लोग अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएँ, हम बाबर के शुरुआती परिचय के बारे में जान लेते हैं। बाबर, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया कि ये फरगाना, जिसका दूसरा नाम अंदीजन है, और आज के भौगोलिक परिवेश की बात करें, अगर आज के ज्योग्राफिकल सिचुएशन की बात करें तो ये इलाका पड़ता है उज्बेकिस्तान के पास में पड़ता है। आप कह सकते हैं उज्बेकिस्तान में ही पड़ता है, पास छोड़िए, ये उज्बेकिस्तान में ही पड़ता है। और इनके पिताजी जो कि फरगाना रियासत के शासक हैं और जिनका नाम मिर्जा अहमद है, सॉरी, जिनका नाम मिर्जा उमर शेख है। मिर्जा अहमद भी एक व्यक्ति हैं जो कि बाबर के परिवार से ताल्लुक रखते हैं। फिलहाल मैं फिर से सुधार देता हूँ, इनके पिता का नाम मिर्जा उमर शेख और कुछ किताबों में मिर्जा उमर शेख की जगह पर उमर शेख मिर्जा लिखा हुआ है। बात एक ही है, उससे परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। अपने पिता की ओर से अगर हम बात करें तो बाबर अपने पिता की ओर से एक मशहूर आक्रमणकारी जिसने भारत पर आक्रमण किया था, जिसे तैमूर लंग या तैमूर लंगड़ा के नाम पर जाना जाता है, उसके परिवार से है और उनके पांचवें वंशज के तौर पर है। आपको यह बात अच्छी तरह से पता है कि तैमूर लंग के द्वारा भारत पर तेरह सौ अट्ठानवे वाले साल में आक्रमण किया गया था। ये वो दौर, ये वो समय था जब दिल्ली पर, भारत पर तुगलक वंश की सत्ता चल रही थी और तुगलक वंश का एक कमजोर शासक जिसे नसरुद्दीन महमूद तुगलक शाह के नाम पर जाना जाता है, वो शासक बना हुआ करता था। तैमूर लंग ने तब आक्रमण किया। कुछ पंद्रह दिन तक भारत में रहकर लूटपाट, ढेर सारा धन संपत्ति लूट लाट कर वो अपने समरकंद की ओर वापस चला गया था, अपने राज्य की ओर वापस चला गया था। तैमूर का नाम और भारत पर तैमूर के आक्रमण का ये उल्लेख यहाँ पर इसलिए भी जरूरी बनता है क्योंकि अभी हम लोग बाबर के भारत पर आक्रमण करने के कारण और भारत पर आक्रमण करने के जो उद्देश्य हैं या उसने क्यों किया, इसका जवाब भी हम लोगों को तैमूर के पास से ही मिलने वाला है। इसीलिए मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए तैमूर का आक्रमण कर दिया, उल्लेख कर दिया। मां की बात करें तो बाबर की माता जी का नाम है कुतलुग निगार खानम और ये भी एक बहुत बड़े आक्रमणकारी, एक बहुत बड़े मंगोल नेता जिन्हें हम लोग चंगेज खां के नाम पर जानते हैं, उनकी, उनके परिवार से हैं। उनके चौदहवें वंशज यूनुस हुआ करते थे। चंगेज खां के जो चौदहवें वंशज हैं यूनुस, उनकी बेटी हुआ करती थी। और कुछ 14 फरवरी चौदह अगर हम लोग बाबर के बर्थडे की बात करें तो ये दिवस पड़ता है फोर्थ ऑफ़ फैब 1483 14 फरवरी चौदह को फरगाना की रियासत के शासक मिर्ज़ा उमर शेख को एक पुत्र का जन्म होता है। उनके एक पुत्र का जन्म हुआ जिसे इतिहास जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के तौर पर जानेगा। तो बाबर का जन्म हुआ, बहुत बढ़िया ज़िंदगी है, कोई परेशानी नहीं है। और बाबर के अगर डीएनए की बात करें, बाबर के खून की अगर बात करें तो बाबर के खून में दो महान, दो बड़े, दो खूंखार लड़ाकों का खून है। अलग अलग देखिए मैंने कुछ अलग अलग शब्द किए, दो बड़े लड़ाकों का, दो महान लड़ाकों का, खूंखार लड़ाकों की बात कही। ये अपने अपने समय के इतिहास, अपने अपने क्षेत्र के इतिहास को लेकर उस हिसाब से मैंने बोला है। तैमूर और चंगेज खां अपने क्षेत्र के लिए महान और अपने क्षेत्र के लोगों के लिए महान आक्रमणकारी रहे होंगे, लेकिन भारत के दृष्टिकोण से देखा जाए तो एक खूंखार आक्रमणकारी के तौर पर रहे होंगे। तो मैंने दोनों तीनों शब्दों का प्रयोग इसलिए कर लिया क्योंकि ये प्रत्येक अलग अलग क्षेत्र से जाना जा सकता है और पहचाना जा सकता है। और बड़े आक्रमणकारी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इन लोगों ने अपने अपने समय में अपने क्षेत्र को बहुत बड़े विस्तार की ओर ले जाने का काम किया हुआ है। यानी कुल मिलाकर बाबर के खून में भी एक बड़े लड़ाकों का खून है और सब कुछ बढ़िया चल रहा है, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है बाबर के परिवार में, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है बाबर के परिवार में, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। उधर एक व्यक्ति का नाम लेता हूँ जो कि बाबर के चाचा हैं, जिनका नाम अहमद मिर्जा है, और वो समरकंद समरकंद ये वही इलाका है जिस पर तैमूर, जो तैमूर का इलाका था, तैमूर की राजधानी हुआ करती थी। तो अहमद मिर्जा या मिर्जा अहमद जो बाबर के चाचा हैं, वो समरकंद पर रूल करते हैं। ये नाम भी बाबर के जीवन में एक महत्वपूर्ण नाम है। इस नाम का भी बाबर के जीवन पर एक महत्वपूर्ण प्रभाव भी है, जिसका उल्लेख मैं अभी आपसे करूँगा। साथ ही साथ इन्हीं के फरगाना में बाबर के जो मामा है, जिनको महमूद खां के नाम पर जाना जाता है, वो भी रहते हैं। और बाबर के और जो सौतेले भाई बहन है वो सब रहते हैं। सब कुछ सामान्य है, बढ़िया चल रहा है, प्रॉस्पेरस स्टेट है, समृद्धशाली इलाका है, पैसे वाले पिता का पुत्र है, ज़िंदगी बहुत बढ़िया है। हाँ, ये एक अलग विषय है कि वो क्षेत्र ही ऐसा है, वो इलाका ही ऐसा है जहाँ पर आए दिन लड़ाई झगड़ा मार काट ये होता रहता है। मध्य एशिया इतिहास का एक ऐसा जगह, एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर युद्ध होना कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। और सबसे बड़ी बात कि ये युद्ध आपस में ही होते हैं। बाप बेटे आपस में लड़ाई करते हैं, भाई भाई आपस में लड़ाई करते हैं, मामा भांजे आपस में लड़ाई करते हैं, चाचा भतीजा आपस में लड़ाई करते हैं। तो वो जगह ही ऐसी है। और बाबर को भी आने वाले समय में इन युद्धों का और इस प्रकार की लड़ाइयों का सामना करना पड़ेगा, ये बात निश्चित है, क्योंकि उनके पिता को भी ऐसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ ग्यारह सौ चौरानवे की अगर बात करें, जून का महीना है और एक दुर्घटना बाबर के जीवन की जो एक बड़ी दुर्घटना है वो घटने वाली है। वो घटना ये है कि इनके पिता मिर्जा उमर शेख किसी दुर्घटनावश, अब देखिए कुछ अलग-अलग तथ्य हैं, लोग कहते हैं कि वो अपने छत से फिसल गए, कबूतरबाजी का खेल देख रहे थे, गिर पड़े, उनकी मृत्यु हो गई। कुछ लोग कुछ और दावे करते हैं। हम किसी दावे की ओर नहीं जाएँगे, हम लोग उस हकीकत की ओर जाएँगे कि इनके पिता की मृत्यु हो जाती है और साल है ग्यारह सौ चौरानवे का। यानी अगर गणित के हिसाब से देखा जाए तो बाबर कुछ 11 साल से थोड़ा ही बड़ा है, बमुश्किल 11 साल 4 महीने के आसपास की उम्र होगी बाबर की। 11 साल 4 वर्ष, सॉरी 11 वर्ष 4 माह का बच्चा, यानी 11 साल का बच्चा मोटे तौर पर 11 साल या साढ़े ग्यारह साल का एक बच्चा जिसका राज्याभिषेक कर दिया गया, जो अपने पिता की जगह गद्दी पर बैठ गया। कच्ची उम्र है, छोटी उम्र है। और ऐसी परिस्थिति में अगर आप थोड़ा इतिहास खंगालें तो आपको हमेशा एक ऐसा शख्स दिखाई पड़ेगा जिसको, जो छोटा तो है, कच्ची उम्र का है, लेकिन उसको एक अनुभवी व्यक्ति का साथ मिल गया। अगर मैं थोड़ी तुलना इस परिस्थिति के दौरान तुलना कर दूँ तो ऐसा ही कुछ परिस्थिति आपको प्राचीन इतिहास में चंद्रगुप्त मौर्य के साथ भी दिखाई पड़ रही होगी। छोटा बच्चा था और उसके साथ एक अनुभवी व्यक्ति का संरक्षण था, वो थे चाणक्य। बाबर के साथ भी तो ऐसे ही है, वो भी छोटा बच्चा ही है। 11 साल 4 महीना कौन सी बहुत बड़ी उम्र होती है, एक बच्चा ही तो है। लेकिन इस छोटे से बच्चे का साथ दे रही है एक अनुभवी महिला, और वो है इनकी दादी माँ, जिनका नाम एहसान दौलत बेग है। और दादी माँ ने अब सारी राजनीतिक, वैसे तो बाबर को उनके पिता ने ही सारी राजनीतिक परिस्थितियाँ काफी हद तक बता दी हैं, लेकिन दादी ने भी कई एक नई परिस्थितियों से वाकिफ कराया कि बाबर नए हो तुम, छोटे हो तुम, और तुम्हारे राज्य पर कई सारे लोगों की नजर पड़ी है गिद्ध जैसी, और वो कोई और नहीं है। जिनकी नजर तुम्हारे राज्य पर पड़ी है गिद्ध जैसी, वो कोई और नहीं है। उनमें से एक तुम्हारे चाचा समरकंद के शासक मिर्जा अहमद हैं और तुम्हारे मामा महमूद खां हैं, और दोनों की नजर इस कारण से पड़ी है फरगाना पर क्योंकि फरगाना एक समृद्धशाली राज्य है। दूसरा, फरगाना पर अगर मिर्जा अहमद का सत्ता आ जाता है तो उनकी पूर्व की सीमा सुरक्षित हो जाती है। और महमूद खान की बात करें तो उनके पश्चिमी सीमा जो है वो सुरक्षित हो जाती है। इस वजह से दोनों अपने अपने राज्य की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए फरगाना पर नियंत्रण प्राप्त करना चाहते हैं। और इस बीच चाचा और मामा के बीच गठबंधन हो गया कि चलो हम दोनों लोग मिलकर आक्रमण करते हैं, हम भी फरगाना पर चाहते हैं अधिकार, तुम भी चाहते हो अधिकार, दोनों मिलकर आक्रमण करेंगे, मिलकर अपनी साम्राज्य का विस्तार कर लेंगे, पैसों का बंटवारा कर लेंगे, यानी कुल मिलाकर परिस्थितियाँ सही होंगी, अकेले लड़ाई क्यों किया जाए। दादी एहसान दौलत ने तुरंत एक नया चाल कह लीजिए या एक नई रणनीति कह लीजिए, वो चलते हुए बाबर को ये समझाया कि इस प्रकार के खतरनाक योद्धाओं से लड़कर जीत पाना थोड़ा मुश्किल होने वाला है, इसलिए तुम एक काम करो, और काम ये करो कि तुम चाचा को लेटर लिख दो। और अब बाबर ने अपनी दादी के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए एक पत्र लिखा अपने चाचा मिर्जा अहमद को कि चाचा जी, आप हमारे राज्य पर आक्रमण करोगे, मुझे पर आक्रमण करोगे, अब आक्रमण करेंगे तो लड़ाई तो होगी, लड़ाई होगी उसमें आप जीत जाएँगे, और जब आप जीत जाएँगे तो आप सम फरगाना में तो नहीं रहेंगे, तो हमको पता है आप किसी न किसी को फरगाना देकर जाएँगे, फरगाना का उत्तराधिकार देकर जाएँगे। तो जब इतना बड़ा प्रोसेस करके अल्टीमेट आपको वापस समरकंद ही जाना है, फरगाना पर किसी और को ही रखना है, तो मैं क्यों नहीं, आप मुझे ही रख लीजिए, मुझे ही संरक्षण दे दीजिए, मुझे ही अपना रिजेंस अपने वो आ, संरक्षक या अपने ही उत्तराधिकारी के तौर पर स्वीकार कर लीजिए। पत्र पहुँचा समरकंद, चाचा ने पत्र पढ़ा, हँसी आई, मुस्कुराया, लेकिन फैसला वही किया जो उसने सोच रखा था, और वो फैसला था आक्रमण करने का। अब युद्ध का ऐलान हो चुका है, बाबर भी जानता है कि युद्ध के अलावा अब कोई रास्ता नहीं है, और बाबर लेटर भेजते समय अपने युद्ध की तैयारी कर चुका था। जब संभवतः उसमें उसकी दादी जी का एक बड़ा संरक्षण है कि देखो लेटर तो भेज रहे हो, सुलह समझौता हो गया, बड़ी अच्छी बात, नहीं हुआ तो भी तैयार रहो। तो 11 साल के से ऊपर का बच्चा, अब हम थोड़ी देर के लिए 11 साल से थोड़ा और ज्यादा बढ़ जाते हैं, 12 साल के आसपास आ जाते हैं। 12 साल का एक बच्चा युद्ध का नेतृत्व कर रहा है, उस सेना का नेतृत्व कर रहा है जो उसके पिता की है। सैनिकों का एक सबसे खास बात यह है बाबर का, वो ये कि सैनिकों का जो समर्थन है वो बाबर को मिला हुआ है। तो चाचा से युद्ध हो जाता है, बहुत बड़ा नहीं, छोटा सा ही युद्ध हुआ, लेकिन इस लड़ाई में एक नतीजा सामने आया, और वो नतीजा ये था कि मिर्जा अहमद अगर जीते हारे नहीं तो जीते भी नहीं, बाबर अगर जीता नहीं तो हारा नहीं, यानी कुल मिलाकर मिर्जा अहमद को वापस जाना पड़ गया और एक बात दो जगह पर पहुँच गई, जिसे आप मैसेज कह सकते हो कि एक मैसेज दो अलग-अलग जगहों पर पहुँच गया। वो ये समरकंद के राजा चाचा के पास कि बाबर को पराजित कर पाना इतना आसान नहीं है। ठीक है, देखने में ये लड़का है लेकिन ये बहुत होशियार, बड़ा ही काबिल लड़का है और इसकी सेना का इसको भरपूर मदद है, फरगाना के लोगों का इसको भरपूर मदद है। मामा महमूद खां को भी इस बात का पता चल गया कि युद्ध करना अभी फिलहाल ठीक नहीं होगा, वो आगे चलकर देखा जाएगा। फिलहाल अब बाबर अपने राज्य को और सुरक्षित कर रहा है, आसपास के छोटे-छोटे इलाकों को वो होता नहीं युद्ध अभियान वगैरह, अब राजा है तो लड़ाई तो करेगा ही करेगा, ये सब कुछ चल रहा है, लेकिन ये बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाया। इस बीच एक दुर्घटना और घटी, आप उसको दुर्घटना ना बोल के घटना बोल दीजिए, एक घटना और घटी। घटना ये घटी कि जो मिर्जा अहमद है करीब ग्यारह सौ, सॉरी चौदह सौ चौरानवे पंचानवे, यानी चौरानवे का चौदह सौ चौरानवे का अंतिम महीना कुछ नवंबर दिसंबर वाला महीना रहा होगा या चौदह सौ पंचानवे के शुरुआती महीने रहे होंगे, यानी कुल मिलाकर ये वो समय था जब उनके चाचा मिर्जा अहमद की डेथ हो रही है। चाचा के मरने के बाद समरकंद में चाचा के जो उत्तराधिकारी हैं, यानी जो बाबर के चचेरे भाई लोग हैं, उनमें आपस में समरकंद की गद्दी को लेकर हो गया संघर्ष। बाबर को लगा ये बड़ा सुनहरा मौका है समरकंद पर अधिकार करने का। समरकंद पर बाबर क्यों अधिकार कर रहा है, उसके पीछे कुछ कारण है। पहला कारण तो बाबर को इस बात के लिए बचपन से बताया गया और सिखाया गया कि तुम तैमूरी परिवार के हो और एक तरीके से तो तुम तैमूर लंग के उत्तराधिकारियों में हो। और जब अपने जीवन के शुरुआती दौर में जब इनके पिता जीवित थे, सब कुछ सामान्य था, तो समरकंद जब बाबर जाता था अपने चाचा के यहाँ पर, तो उसने समरकंद को जो देखा, समरकंद की जो परिस्थितियाँ देखी, तो बाबर के बचपन से मन में एक बात आ चुकी थी कि अगर जिंद इस पृथ्वी पर कोई जगह रहने लायक है तो वो समरकंद है। तो कहीं ना कहीं उसको समरकंद इतना पसंद आ चुका था कि वो समरकंद पर अपना अधिकार बनाए रखने का या बनाने का सपना देख रहा था। मौका मिल गया और अब बाबर ने समरकंद पर आक्रमण करने का फैसला किया। समरकंद पर आक्रमण करने का एक कारण और है, जिस तरह से मिर्जा अहमद को यह लगता था कि फरगाना पर अधिकार कर लेते हैं तो पूर्वी सीमा सुरक्षित हो जाती है, वैसे ही बाबर को यह लगता है कि समरकंद पर अधिकार कर लेते हैं तो फरगाना की पश्चिमी सीमा सुरक्षित हो जाती है और फरगाना जैसा मध्य एशिया का जो प्रशासनिक केंद्र बन चुका था वो उसके हाथ में होगा, यानी वो एक तरीके से मध्य एशिया के प्रमुख शासकों में से आ जाएगा। तो ऐसे बड़े लक्ष्यों को लेकर बाबर ने समरकंद पर आक्रमण कर दिया। ये बात कुछ चौदह सौ पंचानवे छियानवे के आसपास की है। पहली लड़ाई बाबर हार गया, वापस चला आया। इस हार का बाबर के ऊपर कोई बहुत प्रभाव नहीं पड़ा, क्योंकि जो हराने वाले इनके चचेरे भाई लोग हैं वो तो आपस में ही फंसे हुए थे लड़ाई में। तो कुल मिलाकर ये वापस चले आए, लेकिन अपने आप को फिर से तैयार करके बाबर ने एक बार आक्रमण फिर किया और इस दोबारा आक्रमण में जो करीब छियानबे सत्तानवे में हो रहा है, जिसमें बाबर जीत रहा है, समरकंद पर कब्जा कर रहा है। फरगाना क्षेत्र से निकलकर समरकंद का राजा बन चुका है। ये बाबर के लिए एक बहुत अच्छी जीत है, बाबर के मनोबल को ऊंचा करने के लिए बहुत बढ़िया बात है। और कुछ मानकर चलिए सात आठ महीने समरकंद में आ, बाबर अपना जीवन जी रहा है, मतलब जीवित है, और बहुत बढ़िया कि भाई मैं उस जगह पर आ गया हूं जो मेरी पसंदीदा जगह है, मैं उस जगह पर पहुंच चुका हूं जहां पर, पर रहने का और कब्जा करने का मैंने सपना देखा, यानी कुल मिलाकर सब कुछ बहुत बढ़िया बढ़िया। लेकिन ये बढ़िया बढ़िया वाला समय जो है ना, रहने वाला था कि नहीं रहने वाला था, ये तो भाग्य में जो लिखा था उस पर निर्धारित था ना, नियति। नियति में तो कुछ और लिखा था। समरकंद से एक खबर निकल कर जाती है फरगाना की ओर, और वो खबर ये है कि बाबर बहुत बीमार है। और ऐसी परिस्थिति का फायदा उठाते हैं बाबर के सौतेले भाई, जिनको मिर्जा जहांगीर के नाम पर जाना जाता है। मिर्जा जहांगीर के द्वारा समा फरगाना में विद्रोह कर दिया गया, अपने आप को शासक घोषित कर दिया गया। ये खबर बाबर के पास पहुंची। बाबर ने तुरंत अपनी सेना को तैयार होने का आदेश दिया और समरकंद से निकलकर अब वो फरगाना पर अधिकार करने के लिए चल पड़ा। कुछ दूरी यानी कि फरगाना के पास पहुंचते पहुंचते, अभी वो फरगाना पहुंचा नहीं, समरकंद से निकल चुका है, फरगाना के पास पहुंच चुका है, लेकिन उसे एक खबर मिल गई कि साहब फरगाना का विद्रोह तो ठीक है हुआ, जहां दबाने जा रहे हैं समरकंद में विद्रोह हो गया। अब समरकंद वापस जाए कि फरगाना, तो उसको लगा जहां पास पहुंच गए पहले वहां चला जाए। तो ये फरगाना की ओर जाता है, जीत का एक प्रयास करता है, लेकिन फरगाना हाथ से निकल चुका है। उधर समरकंद भी हाथ से निकल चुका है। समरकंद पर जिनका अधिकार हो चुका है वो व्यक्ति एक उज्बेक सरदार है जिसका नाम है शैबानी खां। शैबानी खां अपने जमाने का एक बहुत बड़ा लड़ाका, एक बहुत बड़ा नेता, एक बहुत बड़ा सरदार आप मान सकते हैं। शैबानी खां ने समरकंद पर अधिकार कर लिया है। शैबानी खां जैसे शख्स को पराजित कर पाना, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि लड़ाई में कुछ भी असंभव है, युद्ध में असंभव कुछ नहीं होता है। युद्ध में सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है वो होती है रणनीति। अब एक तरीके से बाबर के सामने, जिसे कहते नहीं है वो न घर का न घाट का रह गया, बाकी मुहावरा आप समझ समझ ही गए होंगे। तो बाबर की दशा ये है कि न वो घर का है ना वो घाट का रह गया। और उसके पास अगर मैं याद कर पाऊँ तो एक पहाड़ी इलाका उसके पास रह गया है और वो जगह पड़ती है खोजंद। खोजंद नाम का पहाड़ी इलाका है, जहाँ पर वो अपने सैनिकों को, अपनी सेना को दोबारा से इकट्ठा करना चाहता है। बचे ही कितने हैं? अमूमन लगभग लगभग सेना कुछ समरकंद शैबानी खां के साथ मिल चुकी है, कुछ इनके चचेरे सौतेले भाई के साथ मिल चुकी है, कुछ सौ डेढ़ सौ लोग रहे होंगे जो कि इनके समर्थक कह लो या इनके सैनिक कह लो, जो कि बाबर के साथ में है। बाबर अभी भी उम्मीद की वो किरण, उम्मीद का वो धागा अपने हाथों से छोड़ा नहीं है, पकड़े हुए है। वो फिर से समरकंद और फरगाना को प्राप्त करने की कोशिशें कर रहा है, लेकिन उस कोशिश में वो अभी सफल नहीं हो पा रहा है। इसी कोशिश में ये बात करीब 1502 के आसपास की आती है कि 1502 के वर्ष में, मैं नाम लिख देता हूँ आप लोगों के लिए, एक बड़ा प्रसिद्ध युद्ध किया जाता है बाबर और शैबानी खां के बीच में, जिसे सर ए पुल का युद्ध कहा जाता है। यह मध्य एशिया में बड़ा प्रसिद्ध युद्ध है, सर ए पुल का युद्ध किया जाता है। इस लड़ाई का जो परिणाम है वो ये कि बाबर हार गया है, शैबानी खां जीत गया है। लेकिन एक बात है, आप ध्यान रखिएगा, ज़िंदगी में जीत हो या हार हो, कुछ ना कुछ सिखाती है, बशर्ते सीखने का एक जज्बा होना चाहिए। जीवन में घटने वाली घटनाओं से फैसला और रणनीति बनाने का आपको सोचने का एक तरीका होना चाहिए। ये युद्ध हार गया है बाबर, लेकिन इस युद्ध से उसने एक चीज सीखी है और वो सीख जो चीज उसने सीखा है, जो सीख उसे मिला है, वो एक रणनीति है और उस रणनीति को कहा जाता है बच्चों तुलगमा नीति। ये वो युद्ध की वो नीति है जिसका पालन बाबर भारत की विजय में लगाने वाला है, जिसका उल्लेख मैं अभी थोड़ी देर बाद करूँगा। अब ये तुलगमा नीति का नाम कहाँ से आया, बाबर ने ये नीति किससे सीखी? तो बाबर ने ये नीति सीखी है शैबानी खां से। अब आप सोचोगे जो आदमी लड़ रहा है वो सिखाएगा क्यों? निश्चित तौर पर शैबानी खां ने ये नीति बाबर को सिखाई नहीं है, लेकिन इस रणनीति का प्रयोग करके उसने बाबर को पराजित किया है। और इवन आप मानकर चलिए इस लड़ाई में बाबर मृत्यु के पास पहुँच करके वापस आ गया है। मतलब अगर सब कुछ शैबानी खां के पक्ष में चला गया होता तो ये युद्ध बाबर हार ही नहीं रहा था, बाबर तो मर तक सकता था इस लड़ाई में, क्योंकि जिस हिसाब से तुलगमा नीति को चलाया जाता है उसमें दुश्मन राजा को पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाता है। फिलहाल बाबर बच गया और युद्ध के मैदान से वो हट गया, लेकिन तुलगमा की नीति उसे एक बात तो समझ में आ गई कि इस नीति का प्रयोग वो आने वाले समय में करेगा और ऐसा वो करता है जब वो भारत की लड़ाई में शामिल होगा। फ़िलहाल अब बाबर, जिसे कहते हैं ना यायावर ज़िंदगी में कभी इधर कभी उधर बंजारों की ज़िंदगी में घूम रहा है। वही सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ समर्थकों के साथ वो इधर उधर घूम रहा है और इसी बीच उसे खबर लगती है कि जो काबुल का इलाका है, जहाँ पर उनके आ, छोटे चाचा छोटे चाचा जिनको आ, अलग बेग कहा जाता था, तो अलग बेग जो काबुल पर अधिकार कर चुके थे, उनकी मृत्यु हो चुकी है। और इनके एक चचेरे भाई हैं, अलग बेग के बेटे हैं, जिनका नाम मिर्जा अब्दुल रज्जाक है, जिनके जिनको धोखा दिया है उनके ही अपने एक अधिकारी ने, वो भी कोई बेग करके था, मैं नाम इस वक्त भूल रहा हूँ, इतने नामों की वैसे जरूरत भी नहीं है फ़िलहाल। तो काबुल पर धोखा हो चुका है और धोखे के परिणाम स्वरूप काबुल बाबर के चाचा के या इनके चचेरे भाई के हाथ से निकल चुका है। और इस बीच बाबर को लगा कि काबुल चलकर कुछ स्थिति को सामान्य किया जा सकता है, क्योंकि चचेरे भाई ने साथ भी मांग लिया है। तो बाबर अपने सहयोगियों के साथ चल पड़ा है काबुल की ओर। और इसी बीच मैं आपको एक घटना और बताता हूँ, एक कहानी। बाबर जब अपनी यायावर ज़िंदगी में था तो कहते हैं कि वो एक गाँव में रुका और गाँव में जब रुका तो वहाँ पर गाँव के मुखिया के यहाँ पर खाना खाने के लिए बुलाया गया, तो बाबर वहाँ पर खाना खा रहा है। उस मुखिया की माता जी हैं जिनकी उम्र कुछ 111 साल के आसपास की है। और जब बाबर वहाँ पर आया और उस बूढ़ी माँ को, यानी कि दादी माँ कह लो या परदादी माँ कह लो, 111 साल की उम्र की जो महिला होगी वो दादी और परदादी या परपर दादी ही होंगी, उससे छोटी तो हो नहीं सकती। तो उनको जब पता चला कि जो व्यक्ति यानी बाबर जो खाना खा रहा है जहीरुद्दीन, ये तैमूर लंग के परिवार से यानी उस वंश से रिश्ता रखता है। अब उस बूढ़ी माँ ने, जो कि 111 साल बूढ़ी माँ है, उन्होंने तैमूर लंग के बारे में बताना शुरू कर दिया और उसकी वीरता, उसके तारीफों के बारे में, और सबसे बड़ी बात कि भारत पर आक्रमण किया तैमूर लंग ने और ढेर सारा पैसा कमाया, ढेर सारा पैसा उसे प्राप्त हुआ। और जैस, जैसे जैसे वो तैमूर लंग के बारे में बताती थी, वो भारत की समृद्धि के बारे में भी बताती थी। वो एक अलग बात है कि वो बूढ़ी माँ भारत नहीं आई थी, लेकिन जो पैसा तैमूर लंग को मिला था उसने कहीं ना कहीं ये बात तो बता दिया था, साबित कर दिया था कि पैसा ढेर सारा है। बाबर के मन में वहीं से भारत पर आक्रमण करने की एक लालसा पैदा हो चुकी है, क्योंकि पैसा, एक ऐसी चीज होता है जो कि किसी को ताकत देता है, सामर्थ्य देता है, कुछ नया करने का और शक्ति देता है। तो बाबर के दिमाग में तब से भारत है। फिलहाल अभी भारत बहुत दूर है, जो पास में पड़ता है वो काबुल है। तो उसने काबुल पर आक्रमण किया है और ये समय है 1504 का। 1504 के वर्ष में बाबर के द्वारा काबुल पर अधिकार कर लिया गया और काबुल पर अधिकार के साथ साथ उसने अगले तीन वर्षों के दौरान यानी कि 1507 तक आते आते उसने कई इलाकों पर कब्जा कर रखा है, जिसमें कुंदुज, हिसार, समरकंद, काबुल, बुखारा ऐसे इलाके आ जाते हैं। और जब इन इलाकों पर अपने साम्राज्य का विस्तार कर चुका है बाबर, तो 1507 के वर्ष में वो एक नया काम करता है और वो नया काम ये है कि वो अपने पुश्तैनी मिर्जा की उपाधि को त्याग देता है और उसकी जगह पर वो एक नई उपाधि धारण करता है जिसे पादशाह, पादशाह और इसी को ही बच्चों बादशाह भी कहा जाता है, इसी को ही बादशाह भी कहा जाता है। तो उसका कब्जा हो चुका है किस पर? काबुल पर। लेकिन समरकंद के प्रति जो प्यार है, समरकंद को जीतने का जो ललक है, वो अभी प्यार, वो ललक अभी खत्म नहीं हुआ है। इस बीच हुआ ये कि 1511-12 के आसपास की बात है कि कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनी कि समरकंद पर अधिकार करने का बाबर को एक और मौका मिल रहा है। इस बीच बाबर करता क्या है कि बाबर जो आ, ईरान के एक राजा हैं, ईरान के राजा जिन्हें ईरान जिसको पुराना फारस भी कहा जाता है, तो ईरान के राजा हुआ करते थे, मैं नाम लिख देता हूँ फारस, और इसी को ही बच्चों ईरान भी कहा जाता है। वहाँ के शासक का नाम हुआ करता था आ, शाह तो उपाधि थी, ये तो रहेगा ही रहेगा, इस्माइल, शाह इस्माइल सफवी। ध्यान रखिएगा ये ईरान इलाके का बहुत बड़ा योगदान है मुगल परिवार में। आगे चलकर जब मैं कभी आपसे हुमायूं के बारे में बात करूँगा तो हुमायूं भी भागकर ईरान ही गया था जब शेर शाह सूरी ने उसे पराजित कर दिया था। खैर, फिर फिलहाल ईरान के राजा शाह इस्माइल के साथ समझौता करके एक संयुक्त सेना के साथ वो आक्रमण समरकंद पर करता है। वो एक अलग बात है कि ये जो संधि हुई इसको लेकर कुछ ऐसी बातें हुई जिसको लेकर ईरान के जो शासक हैं वो थोड़ा सा कहते नहीं वो पीछे की ओर चले गए, उन्होंने अपने कदम खींच लिए। परिणाम स्वरूप बाबर समरकंद को फिर नहीं जीत पाया।
वो जगह जो बचपन से प्यारी है, वो जगह जहाँ दुनिया का सबसे मतलब पता नहीं, दुनिया का सबसे प्यारा अगर कोई जगह है तो समरकंद, जैसा कि बाबर अपने पूरे जीवन पूरे जीवन, उसकी जब मृत्यु भी होती है तो समरकंद की चाह और आह में होती है, जिसका उल्लेख वो अपनी किताब तुजुक ए बाबरी में, और जो सारी बातें मैं आपसे कर रहा हूँ चर्चा में, ये सारी बातें उसने खुद लिखी हैं तुजुक ए बाबरी में। वो कहानी जो बूढ़ी माँ की मैंने आपको बताई थी, वो भी लिखी हुई है तुजुक ए बाबरी में। फ़िलहाल बाबर काबुल वापस आ चुका है और कई राज्य खोकर, कई राज्य बनाकर और अब तक आते आते, अब आप सोचिए कि 11 साल का एक बच्चा जो लड़ाइयों में शामिल रहा, समय के साथ होने वाली लड़ाई ने बाबर को एक बहुत अच्छा रणनेता, एक अच्छा योद्धा, एक अच्छा सेनापति और एक अच्छा रणनीति को बनाने वाला व्यक्ति और दूरदर्शी व्यक्ति बना दिया था। अब जब वो काबुल में आ गया, 1213-14 के आसपास की बात है, तब उसकी नज़र अब भारत पर, क्योंकि उसे याद आने लगा वो बूढ़ी बूढ़ी वाली माँ की बातें कि तैमूर लंग जो मेरे दादा परदादा और पता नहीं कौन कौन से दादा, उन्होंने कभी आक्रमण किया और खूब ढेर सारा पैसा कमाया और ऐसा बात और ऐसा बात, तो मैं भी भारत पर आक्रमण करूँगा, भारत को जीतूँगा। और भारत को जीतने का मात्र एक कारण, भारत पर आक्रमण करने का मात्र एक कारण है क्योंकि पैसा है, और इसी पैसे के बदौलत वो अपनी सेना को और बड़ी करेगा और मध्य एशिया के बड़े-बड़े शासकों को पराजित करेगा। मूल उद्देश्य उसका भारत पर आक्रमण करने का वो ये रहेगा। वो एक अलग बात है कि वो समरकंद जीवन में कभी वापस जा ही नहीं पाएगा। खैर, अब वो भारत पर आक्रमण करने का निर्णय कर चुका है, लेकिन वो एक बात तो जानता है कि अचानक आक्रमण नहीं करना है। और वैसे भी बाबर के साथ एक बड़ा अजीबोगरीब हादसा रहा है कि उसने जब भी कोई नया राज्य जीता तो पुराना वाला खो दिया है, और वो बिल्कुल नहीं चाहता कि अगर भारत पर आक्रमण करें तो काबुल उसके हाथ से निकल जाए। यही कारण है कि वो सोच समझकर फैसला कर रहा है, सोच समझकर रणनीति बना रहा है। भारत के बारे में उसने सुना है, जानता नहीं है। काबुल पास पहुँच चुका है क्योंकि वर्तमान पाकिस्तान उस जमाने के भारत का हिस्सा है, तो वो पश्चिमोत्तर प्रांत को लेकर थोड़ा सजग है और भारत पर एक भरपूर आक्रमण करने से पहले वो छोटे-छोटे चार आक्रमण करके भारत की राजनीतिक परिस्थितियों को और आर्थिक परिस्थितियों का विश्लेषण कर चुका है और कर रहा है, चुका नहीं कर रहा है। कहते हैं इसी बीच बाबर को भारत पर आक्रमण करने का न्योता मिल गया।
दो लोगों का नाम आता है। एक इब्राहिम लोदी के चाचा हैं जिनका नाम दौलत खां लोदी या आधम खां लोदी है, जिन्होंने जो कि इधर आपके पश्चिमोत्तर भारत के प्रांतपति हुआ करते थे, उन्होंने भारत पर आक्रमण करने का अपने ही भतीजे से उनकी लड़ाई चल रही थी। और कहते हैं कि राजपूतों के एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था राणा सांगा। राणा सांगा यानी कि राणा संग्राम सिंह, राणा सांगा। और इन्हीं राणा सांगा को ही बच्चों, इन्हीं राणा सांगा को ही राणा संग्राम सिंह के नाम से जाना जाता है। तो संभवतः राणा सांगा और राणा संग्राम सिंह का भी न्योता है। अभी न्योता भले न मिला होता, अब ये अलग बात है कि इतिहास के तथ्य और साक्ष्य कहते हैं कि इन न्योतों की वजह से भारत आया, अगर न भी मिला होता तो बाबर के दिमाग में बहुत पहले से ये बात घर कर चुकी है कि उसे भारत की ओर चलना है और अपने महान पूर्वज आ, क्या नाम बताया था मैंने, देखिए तैमूर लंग, अपने महान पूर्वज तैमूर लंग की तरह से उसे भारत को जीतना है, भारत से पैसा प्राप्त करना है। तब तक न्योता मिल गया। ये तो वही वाली बात हो गई ना कि वो एक के साथ साथ दो दो इनविटेशन मिल गए तो काम बन गया बाबर का। तो बाबर ने अब फैसला कर लिया भारत पर आक्रमण करने का। और आपको याद होगा मैंने कुछ देर पहले एक रणनीति की बात की थी आपसे, मैं वापस से उसका नाम लिख देता हूं, तुलगमा नीति, तुलगमा युद्ध की नीति। अच्छा, इस बीच होगा क्या, थोड़ी देर के लिए पीछे चल पड़ते हैं। शैबानी खां की मृत्यु, शैबानी खां की मृत्यु के बाद उनका जो पूरा सैन्य बल था वो थोड़ा बिखरा और उनमें से कुछ लोग बाबर के साथ में चले आए। उनमें से आ, उज्बेकी सरदार जो लोग आते हैं जिन्हें मुस्तफ़ा रूमी और उस्ताद अली के नाम पर जाना जाता है, ये कभी शैबानी खां के साथ युद्ध कर चुके हैं और इनके पूर्वज कभी शैबानी खां के साथ युद्ध कर चुके हैं और इस तुलगमा नीति के बड़े होशियार और विद्वान व्यक्ति हैं। तो बाबर ने कहा बस मेरा काम बन गया और अब चार आक्रमण के बाद अब वो भारत पर एक बड़ा आक्रमण करने जा रहा है और इतिहास का बाबर का वो प्रसिद्ध आक्रमण कहलाता है जिसे हम सब लोग याद करते हैं, पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध। ये युद्ध हुआ है 21 अप्रैल 1526 को। इस युद्ध में जिस रणनीति का प्रयोग किया गया है वो रणनीति है तुलगमा नीति, जिसमें दुश्मन को एक तरीके से, मैं बहुत छोटे में बता रहा हूं आपको, दुश्मन को चारों ओर से घेर करके समाप्त कर दिया जाता है। तो इस रणनीति का प्रयोग किया गया, बाबर जीत गया। पानीपत की लड़ाई लोदी परिवार से नेतृत्व किया था लोदी सुल्तान इब्राहिम लोदी, जो कि पराजित हो गया, मार दिया गया और भारत पर बाबर का आक्रमण हो गया। इसके बाद भी बाब, ऐसा नहीं कि इस लड़ाई के बाद जीवन बड़ा आसान हो गया, इसके बाद भी बाबर को भारत के अंदर कई एक लड़ाइयों का सामना करना पड़ा और अपने जीवन के अंतिम दिनों तक वो युद्ध में ही शामिल रहा। लेकिन वो समरकंद, याद है, वही वो जगह जहाँ पर वो कहता है कि दुनिया में कोई एक रहने लायक जगह है तो वो समरकंद। तो समरकंद को प्राप्त करने की वो जो आशा है, समरकंद को प्राप्त करने की जो वो लालसा, वो उसने अभी भी पाल रखी हुई है। वो समरकंद वापस जाना चाहता है, लेकिन शायद उसके जीवन में, उसके भाग्य में, उसकी नियति में ये लिखा ही नहीं है कि वो समरकंद वापस चला जाए। 1530 की अगर बात करते हैं, जनवरी का महीना है, बाबर की डेथ हो जाती है और बाबर को अंतिम तौर पर, वैसे बाबर की डेथ आगरा में हुई, उत्तर प्रदेश में पड़ता आगरा, आगरा वही जहाँ दुनिया का मशहूर इमारत ताजमहल है, जो कि इनके ही आगे जो वंशज है वो बनवाने वाले हैं। तो आगरा में उसकी डेथ हो जाएगी, लेकिन आगे चलकर जब शेरशाह सूरी भारत का शासक बनेगा तो बाबर का मकबरा उसकी इच्छा अनुसार काबुल में बनवाया जाएगा, जो कि आज भी है। बाबर का मकबरा काबुल में आज भी है। तो ये बाबर के भारत पर आक्रमण करने के कारण और भारत पर आक्रमण करने का एक छोटा सा इतिहास था, जो कि मैंने आपसे उल्लेख किया, जिस पर मैंने चर्चा की। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो, ये क्लास, ये कहानी अच्छी लगी होगी, पसंद आया होगा और आपके परीक्षा में बड़ा काम आने वाला है, खासकर जब आप मुख्य परीक्षा की ओर जाते हैं तब काम आने वाला है। फिलहाल इस कहानी को यहीं तक रखते हैं और जब आपकी लाइव क्लास होती है तो वहाँ पर जब हम लोग मुगल पढ़ेंगे तो इसकी चर्चा मैं आपसे दोबारा करूँगा। फिलहाल ये telegram channel है मेरा, HISTORYBYRAJESHSIR, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को ये जो पीडीएफ है, नोट्स पीडीएफ, ये मैं समय-समय पर उपलब्ध कराता रहूं। जैसे पिछले हफ्ते के सारे पीडीएफ मैंने इस telegram channel पर डाल दिए हैं और फिर से मैं वापस अगले हफ्ते के, जो कि कल से शुरू होगा, तो वहाँ से मैं सारे के सारे डाल दूँगा पीडीएफ, तो आपको मिल जाएगा। तो इस चैनल को, इस telegram channel को आप ज्वाइन कर लीजिएगा और साथ ही साथ अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो आप सेशन को लाइक कर दीजिएगा और चैनल लक्ष्य विजय को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इतने साथ की और इतने आ, सहयोग की अपेक्षा उम्मीद मैं आप लोगों से करता हूँ। तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और किसी तरह का कोई डाउट, संदेह, सवाल है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर जो कि सामने लिखा हुआ है, इस पर भी आप अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं, अपना संदेह, अपना सवाल डाल सकते हैं, या तो क्लास का जो कमेंट बॉक्स है, आप कमेंट बॉक्स में भी अपने सवाल कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और अगली मुलाकात में हम लोग आगे की कुछ और महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा करेंगे। तब तक आप स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए, लेकिन Babar से सीखिएगा जरूर। और क्या सीखेंगे? Babar से सीखना है कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती और हर सफलता, हर एक सफलता के पीछे जो एक कहानी है वो कोशिश ही होती है। हर सफलता किसी न किसी कोशिश का परिणाम होता है। तो आप सभी लोगों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। आप खुश रहें और बहुत आगे बढ़ें।